हरा भरा जंगल हमारे ग्रह का एक ऐसा हिस्सा है जो जीवन, रंग और गतिविधि से भरा है। यहाँ हम अपने चारों ओर सुंदर जीवन की विविधता देखते हैं। हम अनोखे पक्षियों और जानवरों को जीवन के लिए दौड़ते, भोजन के लिए कूदते, शिकार के लिए पीछा करते, बच्चों के लिए शिकार करते और कठोर मौसम में देखते हैं। यह एक ऐसी गतिविधि है जो जंगल के जीवन में बहुत आम है। बंदर बेहद खूबसूरत और आकर्षण से भरपूर प्राणी होते हैं। वे दुनिया के सभी हिस्सों में पाए जाते हैं, लेकिन आज हम Proboscis नामक एक विशेष श्रेणी पर चर्चा करते हैं। ऐसे अनोखे जीव को देखने के लिए हमें दक्षिण पूर्व एशिया के borneo द्वीप पर जाना होगा। Soond Bander केवल दक्षिण पूर्व एशिया में borneo द्वीप पर पाया जाता है। यह उन सभी देशों में मौजूद है जो borneo बनाते हैं, यानी मलेशिया, ब्रुनाई और इंडोनेशिया। Soond Bander, नासालिस लावाट्स, दुनिया के सबसे असामान्य दिखने वाले बंदरों में से एक है। इस लाल नारंगी बंदर का नाम इसकी विशाल लटकती हुई नाक के नाम पर रखा गया है। इसे मलय, इंडोनेशियाई भाषा में मोनीट बेलदा, डच बंदर, या ओरन बेलदा, डचमैन भी कहा जाता है। स्थानीय लोगों ने सोचा कि यह लाल चेहरे वाला, बड़ी नाक वाला, पेट वाला बंदर डच उपनिवेशवादियों जैसा दिखता है। Soond Bander के पास नारंगी भूरे रंग का कोट और भूरे हाथ, पैर और पूंछ होती है। नर एशिया के सबसे बड़े बंदरों में से एक है और आमतौर पर इसका वजन 16 से 22 किलोग्राम होता है, लेकिन इसका वजन 30 किलोग्राम तक हो सकता है। मादाएं छोटी होती हैं और आमतौर पर उनका वजन 7 से 12 किलोग्राम होता है। नर के सिर से शरीर तक की लंबाई पैंसठ से 75 सेमी होती है, जबकि मादाओं की लंबाई थोड़ी छोटी 55 से पैंसठ सेमी होती है। Soond Bander की बड़ी नाक उम्र के साथ विकसित होती है। महिलाओं की नाक छोटी होती है जबकि नर की नाक 18 सेमी तक लंबी हो सकती है। नर और मादा दोनों का पेट बड़ा होता है जो पॉट बेली जैसा दिखता है। बड़ी नाक वाले नर Soond Bander अपने समूह में अधिक मादाओं को आकर्षित करते हैं। शोधकर्ताओं ने पाया है कि एक बड़ी नाक बंदर की आवाज को बदल देती है, जिससे नर के बड़े आकार और नाक के आकार के बारे में दूर स्थित मादाओं को बता दिया जाता है। ध्वनि महिलाओं को प्रभावित करती है और अन्य पुरुषों को डरा सकती है। बड़ी नाक वाले नर के वृषण भी बड़े होते हैं और उनका वजन भी छोटी नाक वाले Soond बंदरों से अधिक होता है। इन बंदरों के लिए नाक का आकार मायने रखता है।
Soond Bander नदी के जंगल, तराई के जंगल, मैंग्रोव और पीट दलदल में रहता है। यह आमतौर पर बड़े जलमार्ग के एक से दो किलोमीटर के भीतर के आवासों तक ही सीमित है। ये बंदर अत्यधिक वृक्षवासी होते हैं और बहुत कम ही ज़मीन पर आते हैं। Soond Bander पत्तियाँ, कच्चे गैर मांसल फल, बीज और कभी कभी कीड़े खाते हैं। उनके पेट बड़े, कक्षयुक्त होते हैं जिनमें उनके भोजन को तोड़ने के लिए बैक्टीरिया होते हैं। Proboscis बंदर एक समूह में रहते हैं जिसमें एक प्रमुख नर और लगभग पाँच या छह मादाएँ और उनकी संतानें होती हैं। समूह का आकार अलग अलग होता है, कुछ समूहों में तीस व्यक्ति तक होते हैं। महिलाओं का समूह बदलना कोई असामान्य बात नहीं है। किशोर पुरुष अपना जन्मस्थान छोड़ देते हैं और कुंवारे समूह बनाते हैं। Proboscis बंदर आमतौर पर नदियों के पास सोते हैं। वे दिन के दौरान भोजन की तलाश में अंतर्देशीय यात्रा करते हैं और शाम को नदी के किनारे सोने की जगहों पर लौट आते हैं। समूह अक्सर शाम ढलते ही नदी के किनारे एकत्र हो जाते हैं। ये शोर शराबे वाले अवसर हैं जिनमें नर हॉर्न बजाते और दहाड़ते हैं, प्रतिद्वंद्वियों पर प्रदर्शन करते हैं, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कूदते हैं और ज़ोर से टकराते हुए उतरते हैं। Soond Bander बहुत अच्छा तैराक होता है। इसकी अर्ध जलीय जीवन शैली में सहायता के लिए इसके पैर और हाथ आंशिक रूप से जाल वाले होते हैं और इसे दलदलों में चलने या नदियों और खाड़ियों पर कुत्ते के साथ चप्पू चलाने में कोई समस्या नहीं होती है। Proboscis बंदर नए क्षेत्रों या चारागाहों तक पहुँचने के लिए नदियों में तैरते हैं। Proboscis बंदरों को अक्सर पेड़ों से कूदते और दूसरी तरफ़ तैरने से पहले नदी के बीच में उतरते देखा जाता है। सूंड पानी से बहुत जुड़ा होता है। ये पानी के पास रहता है और अपने पर्यावरण के अनुकूल खुद को ढाल लिया है। पिछले 40 वर्षों में Soond बंदरों की आबादी में 80 प्रतिशत की गिरावट आई है। ऐसा माना जाता है कि जंगल में लगभग 7000 Soond Bander बचे हैं। Soond को कैद में देखना बहुत दुर्लभ है। इस प्रकार के बंदरों को हम विश्व के निम्नलिखित भागों में देख सकते हैं। क्लियास प्रायद्वीप, सबा। लाबुक बे Proboscis बंदर अभयारण्य, सबा। बाको राष्ट्रीय उद्यान, Sarawak. Kuching wetlands national park, Sarawak.